एक समय था जब संविधान लागू होने वाला था तो उस समय संविधान की जो प्रतियाँ थी वो लोकसभा संसद के सामने जलाई गई थी। कुछ लोग नहीं चाहते थे कि संविधान लागू हो। यदि संविधान लागू ना होता तो आज की जो भारत की स्थिति कैसी होती?
देखिए, क्या जिस जिस देश में जो जिस तरीके से पहले मनु व्यवस्था थी, मनुवाद से देश चलता था, मनुस्मृति से जो देश चलता था, इस देश में जितने भी जो लोग हैं वो वर्ण व्यवस्था से चलते थे, तो वो कभी नहीं चाहते थे कि सब एक साथ में आएँ। संविधान ने जो उनको अधिकार दिए हैं बैठने के, उठने के, खाने के, साथ में रहने के, कुर्सी पर बैठने के, वो उनको हजम नहीं हो रहे थे, इसलिए उन्हें संविधान की प्रतियाँ जलाई थीं। लेकिन हम धन्यवाद करते हैं बाबा साहब अंबेडकर जी का कि उन्होंने संविधान में कोई बदलाव नहीं किया, वो डरे नहीं उस समय, वो झुके नहीं, उन्होंने जो सबसे बेहतर संविधान बना सकते थे उन्होंने बनाया और उसको लागू कराया। आपने बोला कि यदि संविधान उस समय लागू नहीं हुआ होता तो कैसी स्थिति होती। मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने अभी कुछ दिन पहले अफगानिस्तान देखा था, देखा ना, अफगानिस्तान में जो स्थिति थी है अभी, वो स्थिति होती। यदि हम तो ये धन्यवाद करते हैं उन लोगों को जो संविधान की प्रतियां जलाते थे कि आपने सही समय पे नहीं किया। नहीं, आज जिस तरीके से वहाँ के जो ज़्यादा जनसंख्या वाले जो लोग हैं ना, उन्होंने जो कुछ परसेंट वालों को अफगानिस्तान से भगा के बाहर कर दिया और सत्ता पर कब्जा कर लिया। ऐसे इस देश के मूल निवासी ओबीसी, एससी, एसटी इनको मार मार के यहाँ से भगाते और इस देश पे हमारे लोग कब्जा करते। हम संविधान को मानने वाले लोग हैं, हम संविधान को मान के चलने वाले लोग हैं और संविधान को मान के चलते हैं। यदि संविधान नहीं होता, संविधान को ये लागू नहीं करने देते तो इस देश में ये रह भी नहीं पाते, ये स्थिति होती। आप समझ सकते हो कि अफगानिस्तान जैसी स्थिति होती।
2023 में मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि ओबीसी महासभा चुनावों को लेकर कहीं उसमें विघ्न पड़ जाए या टूट तो नहीं जाएगा?
देखिए, इस देश में जब कोई भी आंदोलन या मूवमेंट चलता है तो उसको तोड़ने के लिए, उसको कैसे इनकी एकजुटता खत्म होने के लिए उसके लिए साजिश की जाती हैं। साजिश पहले भी की गई थी, साजिश अभी भी की जा रही हैं और साजिश आगे भी की जाएंगी। हमारे सभी जो ओबीसी मूवमेंट के साथी हैं सब बहुत ही सचेत और जागृत लोग हैं। वो जानते हैं कि हमारी एकता में ही सबका भलाई है। यदि हम एक रहेंगे तो बंद बंद कहते हैं ना, बंद मुट्ठी लाख की खुल जाए तो खाक की। हम सब बंद मुट्ठी के तौर पे हैं। हमारे मतभेद जरूर हो जाएंगे पर मनभेद कभी नहीं होंगे। हम जो पहले एक थे वैसे एक हैं और एक रहेंगे।
आने वाले समय में ओबीसी महासभा कितने कितने बड़े आंदोलनों को अंजाम देगा और कितना सड़कों पर दिखाई देगा?
आने वाले समय में मध्य प्रदेश और देश के हर ज़िले, हर तहसील, हर कस्बे में ओबीसी मूवमेंट चलेगा और बड़े बड़े प्रोग्राम्स होंगे और उसके बाद राजधानियों को घेर में अपना शक्ति प्रदर्शन होगा। उसके बाद इस देश की राजधानी दिल्ली में भी लाखों की स्थिति में ओबीसी के लोग पहुंचकर अपनी शक्ति प्रदर्शन करेंगे और अपने हक अधिकार।
ओबीसी का मुख्य मुद्दा क्या है?
हमारा सबसे मुख्य मुद्दा है जातिगत जनगणना, और जातिगत जनगणना कराने के बाद हमारा हक अधिकार कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, ये हमारा मुख्य एजेंडा है और इसी एजेंडे को लेकर हम काम कर रहे हैं। और हमारी जितनी जनसंख्या है उसके आधार पर हमें सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, विधानसभा में, लोकसभा में, नौकरियों में, शिक्षा में, प्राइवेट सेक्टर में हमें हमारा हक अधिकार चाहिए। यदि हमें हमारा हक अधिकार नहीं मिला तो हम छीनने का भी प्रयास करेंगे।
ये थे हमारे साथ में लोकेंद्र गुर्जर जी, जो ओबीसी महासभा में काफ़ी समय से कार्य कर रहे हैं। मैं Krishna Rashtrawadi आपके साथ जुड़ा रहूंगा। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।